लाखों दर्शकों का भरोसेमंद न्यूज चैनल R9 Bharat.
11,000 वोल्टेज की लाइन की सप्लाई पूरे गांव में आने से 16 वर्षीय विनय तिवारी की हुई दर्दनाक मौत, गांव में छाया मातम। मामला परसपुर विकासखंड अंतर्गत राजापुर ग्राम पंचायत के बद्दुपुरवा का है, जहां बीती रात 8 अक्टूबर को बद्दुपुरवा गांव के सभी घरों में अचानक से 11,000 वोल्टेज की सप्लाई आ गई, जिससे गांव के कई लोग सप्लाई के चपेट में आकर बुरी तरीके से झुलस गए। वह एक 16 वर्षीय किशोर की मौके पर मौत हो गई। बताते चलें कि ये बिजली से होने वाली पहली घटना नहीं है, इससे बिजली विभाग की भी घोर लापरवाही साबित हो रही है। जानकारी के मुताबिक परसपुर पावर स्टेशन का निर्माण जब से हुआ है तब आज तक 11,000 लाइनों के तार नहीं बदले गए हैं। आए दिन कहीं तार गिरने की तो कहीं करंट की चपेट में आने से मौत व झुलसने का सिलसिला तो आम बात हो चुकी है। फिलहाल रात में ही विधायक करनैलगंज अजय सिंह के प्रतिनिधि गुड्डू सिंह, सीओ करनैलगंज मुन्ना उपाध्याय, SHO Paraspur में टीम मौके पर पहुंचे और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए रात 2 बजे जिला मुख्यालय रवाना कर दिया गया। इस घटना से ग्रामीणों में भारी आक्रोश है और वे बिजली विभाग के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि यदि बिजली विभाग के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती है तो वे धरना प्रदर्शन के लिए मजबूर हो जाएं। देखिए पूरी रिपोर्ट अभिषेक श्रीवास्तव के साथ।
हम आज उपस्थित हैं यहाँ ग्राम पंचायत राजापुर के बद्दूपुरवा ग्राम पंचायत में, जहाँ पर बीती रात कल एक 16 वर्षीय युवक विनय तिवारी की करंट के चपेट में आने से मौत हो गई। पूरा मामला परसपुर विकास खंड के बद्दूपुरवा का है, जहां पर कल 11,000 की सप्लाई पूरे गांव में उतर गई। पूरे गांव में उतरने के कारण कई लोग झुलस गए और युवक विनय तिवारी जो कि 11,000 लाइन की चपेट में आ गया, उसकी मौके पर मृत्यु हो गई। ये घोर लापरवाही परसपुर पावर हाउस की तरफ से सामने आ रही है, क्योंकि ये कोई नई घटना नहीं है, पहले भी ऐसी कई घटनाएं हो चुकी हैं। आए दिन विद्युत विभाग की 11,000 की लाइनों के तार गिर जाया करते हैं, आए दिन लोग झुलस कर मर जाते हैं, आए दिन बहुत सारी घटनाएं विद्युत विभाग के द्वारा होती हैं। पूरी रिपोर्ट के लिए बने रहिए अभिषेक श्रीवास्तव, R9 Bharat, Gonda.